अप्रैल 1914 में baba गुरदत्त सिंह के लीडरशिप में punjab के 376 यात्रियों के साथ जापानी समुद्री जहाज़ kamagatamaru हांगकांग से रवाना हुआ था। 23 मई 1914 को वैंकूवर के तट पर जहाज़ पहुँचा तो उसे दो महीने तक वहीं खड़ा रहना पड़ा, क्योंकि canada की सरकार ने अलग अलग कानूनों का हवाला देकर भारतीयों को वहाँ प्रवेश देने की अनुमति नहीं दी थी। बात सिर्फ़ इतनी ही नहीं थी कि यात्रियों को canada में प्रवेश नहीं दिया गया, बल्कि अधिकारियों ने जहाज़ पर खाना और पानी पहुँचाने पर भी रोक लगा दी। दो महीने तक तीन सौ छिहत्तर लोगों को बिना खाना और पानी के जहाज़ पर रहना पड़ा था। मजबूरी में वापस लौटा kamagatamaru जहाज़ सितंबर में कोलकाता के बजबज पोर्ट पर पहुँचा। वहाँ 29 सितंबर 1914 को police के साथ हिंसक झड़प में 19 यात्रियों को गोली लगने से मौत हो गई थी।